परम पूज्य गुर्देव जी अर्चनी बंदनी संसमाज धर्म प्रेमी शज्जनों माताओं यों बहनों प्यारे बच्चों मेरे लिए भी आदेश हुआ है आदेश का पारण करते हुए कुछ मिनट कुछ कहने का प्रियाश करता हूँ तीन शूत्र है दुर्वशन मुक्त जीवन कल्पना रहित जीवन और बोध युक्त जीवन जिस संत ने इस सब्द को कहा होगा बहुत ही सोच करके कहा होगा कोई बहुत गूर नहीं है सब समझते हैं किन से क्या लाब होता है दुर्वशन मुक्त जीवन जिसके जीवन में दुर्वशन नहीं है उसके चेहरे को देखा जा सकता है उसके दात को देखा जा सकता है उसके घर संसकार को देखा जा सकता है जिसके जीवन में दुर्विशन है गांजा, भांग, बेड़ी, सिंग्रेट जो भी वो गंदी आदत में डूबा है अत्वा कर रहा है उसके घर, बेवार, परिवार शब देखा जा सकता है कि कैसा उसका जीवन है तो हमें दुर्विशन से मुक्त होने का प्रयास करना चाहिए दुर्विशन मुक्त हम थे, बीच में आदत पड़ गई है बीच में हम संग कुशंग में पड़ गए लोगों के बीच में बैठे तो जिसके पास जो होता है वही तो देता है एक तंबाकू खाने वाला विचारा क्या दे सकता है तो जो उसके पास है वही आपको देता है एक बीड़ी पीने वाला, एक गांजा पीने वाला एक भांग खाने वाला, और एक जुआ खेलने वाला यह आपको क्या दे सकते हैं जो उनके जीवन में है जो उनके आदत में है जो उनके जेम में है वही तो आपको देंगे तो आपको क्या चाहिए अगर आपको गांजा चाहिए भांग चाहिए बीड़े चाहिए सिंग्रेड चाहिए जुमा खेलने की आदत चाहिए तो ऐसे लोगों को हमें सुभिकारना च चाहिए जाना चाहिए जिससे हम भी वैसा कर सकें अगर ऐसा नहीं चाहिए इन सारे दुरबशनों से हम बचना चाहते हैं हमारे आत्मा उससे दुखी होती हमारा मन पिडित होता है उससे बचने का मन में एक कलपना होती है तो ऐसी संगत से हमें बचना चाहिए ऐसा नहीं है क उनसे राम जोहारी करना बंद कर दे, उनसे बोलना बंद कर दे, उनके पास जाना बंद कर दे, ऐसा नहीं है, अपना विवहार निप्टाना चाहिए, निप्टाएं, पर सुनिए सब की निवेरिये अपनी, सब की सुनना चाहिए, सब से विवहार करना चाहिए, सब से राम र जान्दी जी काते हैं पापी से घणा नहीं करना चाहिए पाप से घणा करना चाहिए जो पाप है उससे हमें बचना चाहिए पापी का दोश नहीं है उसे उसे हम घणा क्यों करें वो जो पाप करता है उसे हमें घणा करना चाहिए वैसे काम हमें नहीं करना चाहिए एक पिता के पास दो बच्चे थे एक बहुत शजन बहुत शंत सेवी बहुत शुंदर गाउं भर में उसका नाम था वेभार था अच्छा जीवन जी रहा था और एक व्यक्ति ऐसा था जो मता पिता को दुख देता था परिसान करता था सुबा साम दारू पी करके आ करके गाली देता ग मनुष जीवन में ये बाते नहीं होना चाहिए तो आपने कहां से सीखा या ये मनुष जीवन में होना चाहिए तो इसको आप कहां से सीखे तो जो सद्गूरी थे सदाचारी थे वह भाई वह व्यक्ति बोला कि मैं अपने पिता से सीखा हूं मेरे पिता जी सराबी है सराब पी कराते हैं मा को हरान करते हैं घर पूरे परिवार में पडोस में सब को एक प्रकार से हरान करते हैं दुख देते हैं तो इसलिए मैं सीख लिया उनसे कि मैं ऐसा काम नहीं करूंगा जिससे कि मेरे वज़ा से किसी को कश्ट हो और मेरे जीवन में उसका हानी उठाना पड़े हानी कानभव करना पड़े मैं वैसा काम नहीं करूंगा इसलिए मैं संतों की संगत करने लगा गुर्जनों के पास जाने लगा और अच्छे लोगों के पास बैठने लगा मेरे जीवन में बहुत बदलाव आया और मैं ऐसा जीवन जी रहा हूँ और शराबी से पूछा गया दुसरे भाई से उसने कहा आप कहां से सीखे आपके भाई तो बहुत अच्छे हैं बड़े सद्गुड़ी बड़े सदाचारी है और आप ऐसा जीवन जी रहे हैं काई मैं अपने पिता से सीखा हूँ आखिर चोर का बेटा क्या हो सकता है चोर ही तो हो सकता है सराबी का बेटा क्या हो सकता है सराब नहीं पिये तो क्या मतलब है फिर तो मैं अपने पिता से सराप पिना सीखा मेरे पिता जी पीते हैं मस्त सो जाते हैं कोई चिंता नहीं होती है साधी करना है व्याग करना है घर खेती बाड़ी कोई टेंसन नहीं उनको बस सराप पिये धुत राते हैं मस्त राते हैं तो मैं भी इसलिए ऐसा जीवन जीना सीख लिया। अब सोच सकते हैं दोनों वहीं से सीखे हैं। ये संसार एक पुष्टक की तरह है। उससे हम क्या सीख लेते हैं वो हमारे उपर है। यदि हम संतों से गुर्जनों से सज्जनों से नहीं सीखें। तो प्रकृत हमें अपने आप सिखा देगी क्योंकि जब ठोकर लगेगी क्योंकि प्रकृत की ठोकर लगते ही धर्ती तक हिल जाती है। बड़ी बड़ी संपत्ति यहां पर मिट्टी में मिल जाती है। अब अपने जीवन को जाग कर देखें और दुर्वशन मुक्त बनाएं। सकुन अपसकुन बुद्वार को उधर नहीं जाना चाहिए। सुक्रवार को उधर नहीं जाना चाहिए। जो मन में भ्रहम है। एक किसी जाल साज का रचा हुआ एक खेल है। बनाया हुआ रूधा हुआ एक काटे की बाड़ी है। इसे हमें बचना चाहिए। क्योंकि वो अपने धनिक पाने के लिए अपने शोर्त अपने को उपर रखने के लिए, उचा पुजवाने के लिए, गुरू बनने के लिए या पंडित बनाने के लिए ज्यानी मनाने के लिए पूझ मनाने के लिए तमाम प्रकार कि उनके पास स्वार्त था और उन्होंने ऐसी रचनाई की ऐसी इसी बातें गढ़ी ताकि लोग हमारे सामने जुकते रहें हमारी बात मानते रहें आज देखो ना बिना पंडित की साधी नहीं होती बिना पंडित के नाम नहीं धरे जाते थे आप तो सब धर लेते हैं अपने से साधी भी करवा लेते हैं आपके घर में कोई मर जाए तो बिना पंडित की उसको जलाया नहीं जा सकता है तो ये वो अपने श्वार्थि के लिए ऐसा किये श्वार्थ होना बुरा नहीं है अगर हमारे जीवन में ज्ञान आता है, बेवेक जगता है, विचार बढ़ता है हमारे जीवन में भी विकाश हो रहा है हमारे मन में खुशी मिल रही है तो ऐसे श्वार्थी को पूजना चाहिए वो श्वार्थ नहीं है बलकि महाश्वार्थ है और बहुत काम की चीज है जैसे संत गुर्जन भी श्वार्थी होते हैं लेकिन अपने कहा है कि अपने परिवार के लिए अपने श्वार्थ को त्याग देना चाहिए और अपने गाउं के श्वार्थ के लिए अपने परिवार को छोड़ देना चाहिए अपने देश के लिए अपने गाउं को छोड़ देना चाहिए और अपने राश्टर के लिए पूरे भारत के लिए अगर देश को भी छोड़ना पड़े तो उसे भी छोड़ देना चाहिए लेकिन अपने कल्यार के लिए अगर पूरी दुनिया छोड़ना पड़े तो छोड़ देना चाहिए तो संत गुर्जन महा स्वार्थी होते हैं वो अपने कल्यार के लिए सब को छोड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं वो कितना धन देता है, कितना प्याद देता है, कितना इसने देता है कितना वो आपके जीवन में छाया बन करके जिया है इसका बहुत मात नहीं रखता है वो अपने श्वार्थ के लिए जीता है वो भी कल्यार के लिए अगर वो ये धन को बढ़ाने के लिए जन को बढ़ाने के लिए घर को बढ़ाने के लिए गाड़ी मोटर बाहरी बायबहों के लिए वो अगर स्वात रखता है तो ये तो सारा संसार रख रहा है सारा संसार इसी में पड़ा हुआ है तो मैं का रहा था हमें कल्पना मुक्त जीवन जीना चाहिए जो हमसे अलग है हमसे अलग क्या है ये देवी देवता भगवान भवानी सारे जो दुनिया में माने जाते हैं ये सब से हमसे अलग हैं सब जब छूट जाते हैं तो ये देवी देवता उसके साथ छूटेंगे नहीं सब छूट जाएंगे फिर दुनिया में छूटेगा क्या नहीं तो हमें कल्पना मुक्त ए ब्रहं भूत सकल जखाया जिन जिन पूजाते जाडाया अंड न पिंड न प्राण न देही कोटी कोटी जीव कवतिक देही बकरी मुर्गी कीने उछेवा आगल जन्मून अवसर लेवा कहां कभीर सुनो नर लोई भूतवा के पुजले भूतवा हो जैसा हम करते हैं वैसा हमारे सामने आता है तो हम भ्रह्म अपने अंदर से अटाएं इसी भ्रह्म में पढ़ करके लोग बली के नाम पर बकरी मारते हैं मुर्गी मारते हैं मांचे खाते हैं तमाम प्रकार के गंदे आचरण करते हैं इन देवी देवताओं के नाम पर देवी देवता होना बुरा नहीं है यह हो तिन से बड़ा लाव है लेकिन यह है ही नहीं लेकिन मान लो अगर यह है तो इन्हें ऐसा कुछ करना चाहिए कि हमारा देश शदगुणी हो जाए हमार परिवाद सीद्गुणी हो जाए तो यह जो थाना में पुरिशों को पैसा देना पड़ता है और तमाम लड़ाई जंगडे मुकादमे में पैसा लगाना पड़ता है यह सारी जंजटा हो जाए क्यूंकि जब सब सदगुणी होंगे सब एक दूसरे की बात मानेंगे सब ए थाना पुलिस जेल जज इसकी जरूरत ही नहीं पड़ेगी जो आज मिलेटरी भारे पाकिस्तान और भारत में जो मिलेटरी फाउज लगी हुई है करोनों अर्बों रुपए जो जा रहा है बेर्थ में तो क्यों कर्चा करना पड़े सरकार को बहुत लाब होगा क्योंकि सबस जानते हैं कहां क्या वस्तु है कहां क्या होने वाला क्या घटनाय घटने वाली है सब जानते हैं क्योंकि सरवग्य है ऐसे गुरू अवतार दुनिया में है कि सब ऐसा बताने वाले हैं और वैसा मानते हैं कि हम भगवान हैं कबीर के हम अवतार हैं हम विश्णू के अवतार हैं किसके अवतार हैं जब उनके तथ है तक जाओ उनसे तर्क करो तो काते हैं लीला करते थे लीला करते हैं सब भगवान जितने राम है क्रिश्न है सब लीला कर रहे हैं नाटक कर रहे हैं तो नाटक तो आप भी करते हैं सब करते हैं सारा संसार नाटक में लगा हुआ है तो आप हैं जड़े संसार है सरीर है सरीर जड़ है और सरीर से संबंदित सारे जो कुछ दुनिया में दिखाई देता है इभी सुब्रम्भांड के रूप में धर्ती के रूप में आग के रूप में पानी के रूप में जो कुछ दिखाई दे रहा है सब जड़ है और आप चेतन ह आप द्रश्टा हैं हम द्रश्टा हैं इसको देखते हैं इनको पकड़ते हैं और छोड़ते हैं जहां हमें लाब होता है वह पकड़ लेते हैं जहां हानी लगता है वह छोड़ देते हैं जिस पतनी से हमें दुख कानव होता ऐसा लगता है कि इसे हमारे घर का ये जाल है हमारे घर में दुख पैदा हो गई है मानों आ गई है तो छोड़ने के लिए तयार हो जाते हैं लोग छोड़ देते हैं तलाक देते हैं बहुत उपाई करते हैं और जिसे लगता है इनसे सुक है इनसे बहुत लाब है बहुत अपने घार परिवार बिवस्तित हो सकता है तो उसे पकड़ लेते हैं और अच्छे धंग से पकड़ते हैं तो हमें कलपना से बचना चाहिए ये ब्रह्म के चक्कर में किसी को दुख नहीं देना चाहिए बलकि ब्रह्म वाला काम नहीं करना चाहिए ब्रह्म वाले काम से हमें बचना चाहिए ब्रह्म वाला काम है लोगों को दुख ना दो पेड़ा ना दो ऐसे करम करो जिससे के आपको सुख मिले तो भगवान भवानी की जरूरती नहीं पड़ेगी आप चनियम से रहेंगे तो आपका पेट खराब नहीं होगा पेट नहीं खराब होगा तो सर भगवान की जरूवर तब पढ़ती है जब हम दुखी होते हैं पीडित होते हैं अंदर से तड़प हमारे अंदर होती है तमाम प्रकार के कश्ठ होते हैं दुनिया कानभव हम करते हैं तब भगवान को मनाते हैं परमात्मा को मनाते हैं तो हमें कल्पना मुक्त जीवन जीना चाहिए अंतिम में बात है कि आत्म बोध युक्त जीवन जीना चाहिए हमें या बोध होना चाहिए कि हम कौन हैं हम आत्मा हैं हम जड़ नहीं हैं हम तुछ नहीं हैं हम कत्पुतली नहीं हैं सूत्रधार हमें कोई नचाने वाला दुनिया में नहीं है हम एक चेतन सत्ता हैं ह हम दूसरे के आधार इसलिए पकड़ते हैं, क्योंकि हम कहीं न कहीं रास्ता भूलने का डर होता है। जैसे बच्चा मा की गोध क्यों पसंद करता हैं, क्योंकि वो सब कुछ नहीं जानता है। वो भटक सकता है, दुखी हो सकता है। इसी प्रकार हम भी दुखी हो सकते हैं हमें रास्ता भूल सकते हैं इसलिए हमें गुरु की जरुवत होती है माता पिता की जरुवत होती है समाज की जरुवत होती है इसलिए तो बुद्ध मातमा बुद्धी जी काते हैं कि बुद्धम सरणम गच्छामी मने बुद्धिमानों की सरण में जाओ, उनकी संगत करो, बुद्धिमान मतलब अच्छे लोगों की संगत, गुरु की संगत, महापूर्सों की संगत करो, अच्छे लेख का अध्यन करो, मनन करो, तो बुद्धम सरणम गच्चामी, संगम सरणम गच्चामी, संग का सरण मने स समाज का सनट्षण प्डात करो। क्योंकि समाज में रहेंगे, तो कोई ड़र नहीं रहेगा, भै नहीं रहेगा, कोई गल्ती नहीं होगी, कोई ऐसे काम नहीं होंगे, जिससे हमें दुख मिले, पिडा मिले। धमम सरणम गच्छामी मने धरम की सरण धरम क्या चीज है दया सद्गूर कभीर सायब बड़ी सरल परिभासा देते हैं जहां दया तहां धरम है जहां लोब तहां पाप जहां क्रोध तहां काल है जहां छमा तहां आप बड़ी सरल परिभासा दे करके हमें बताते हैं कि दया र पूजा अगरवत्ती सुलगा लिए पूजा कर लिए पाठ कर लिए रामार 24 घंटा बैठा लिए पाठ कर लिए बीजक का पाठ कर लिए तो मानते हैं बस यही हमारा सब कुछ यही धरम है मंदिर में चले गए हाथ जोड़ लिए बस धरम हो गया वहीं बगल में भिखारी भी वाज देना बाचि है जो रामै भजें विचार राम का भजन करो विचार पूर्वक तब काले सर्प से हम बश सकते हैं वो काला सर्प क्या है अहंकर उसाहंकर के चक्तर में दूसरे को हम तुछ देखते हैं एको फिखारी को दया की दिश्टिस देखते हैं और दस बात सुना करके देते हैं कि कमाने ही सकते हो भीक मांगते हो जवान हो तमाम प्रकार की बाते सुनाएंगे तब देंगे तो जितना आप दिये नहीं उतना तो आप सुना दिये तो लाब क्या मिला फल क्या मिला शद्गुर कभीर साहिब कातने दया रखो क्योंकि यही धरम है धरम ही हमें आत्म बोध दे सकता है देखो यह शत्संग यहां पर हो रहा है यहां आत्म बोध यही धरम है क्योंकि जहां सुमतिता संतों के पास होता है, सजनों के पास होता है, अछे लोगों के पास होता है उनकी वाणी, उनके ग्यान, उनके विचार को शुन करके, हम अपने जीवन को बदलें और अपने मन को बदलें क्योंकि नहीं बदलेंगे तो उसका प्रड़ाम हमी को मिलेगा तो मैं कुछ देर कुछ कहने का प्रयास किया तिन सूत्र पर दुरवशन मुक्त जीवन कलपना मुक्त जीवन और आत्म बोध युक्त जीवन हमें जीना चाहिए मैं यहीं पर अपनी वाले को भी राम देता हूँ एक बार जोर से जैकारा बोलें बोलिये सद्गुर कभीर साहिव की संत समाज की भक्त समाज की साहिवन नहीं साहिव